नमोस्तु आचार्य श्री अशोक जैन ग्वालियर मध्य प्रदेश से अपनी शंका रख रहे हैं। क्या हम सुबह मोबाइल में भक्तामर आदि का पाठ लगाकर गृहस्थी का कार्य कर सकते हैं क्या?
देखिए, हम अपने घरों में जैसे नमोकार मंत्र की ध्वनि के लिए एक यंत्र बजा लेते हैं, ऐसे भक्तामर के लिए नमोकार भक्तामर आदि के लिए भी मोबाइल से अपन ट्यून लगा लेते हैं। ये सब ठीक है शुभ परिणाम के लिए कि आपका बीच बीच में शुभ उपयोग उसमें जाता रहे, मन लगा रहे, लेकिन ये आपका पूरा पाठ हो जाएगा, इससे आपको पूर्णता की प्राप्ति हो जाएगी, तो ये संभव नहीं है। बीच बीच में उपयोग अशुभ में जाता है तो शुभ में लगाने के लिए नमोकार बीच में सुन लिया, भक्तामर सुन लिया, का अपने गृहस्थी के काम करते करते समय ठीक है चलेगा, लेकिन आपका पूरा भक्तामर हो गया, पूरी आपकी जाप हो गई, ऐसा नहीं होगा। वो तो जब हम बिल्कुल एक स्थान में बैठ कर के भक्तिमय भगवान की महिमा ला करके उसे भक्तामर को बोलें या मंत्र को बोलें तो हमें उससे पूर्ण लाभ की प्राप्ति होती है।
नमोस्तु आचार्य श्री डॉक्टर मगन जैन आष्टा मध्य प्रदेश से अपनी शंका रख रहे हैं। प्रतिक्रमण का शाब्दिक अर्थ क्या है? सामायिक में इसका क्या महत्व है?
प्रतिक्रमण का जो शाब्दिक अर्थ है उल्लंघन से लौटना। जो हमने अभी तक उल्लंघन किया है, प्रा प्लस अतिक्रमण, प्रा में हलंत लगाइए प्लस अतिक्रमण मिला देंगे तो प्रतिक्रमण बन जाएगा। प्रा मतलब प्राप्त करना, अपने को प्राप्त करना, किससे? अतिक्रमण से दूर होकर के। जो हमने अतिक्रमण किया, उल्लंघन किया, उससे हट कर के, उससे दूर होकर के अपने स्वभाव में आना, अपनी गलती को स्वीकार करना, जो हमने आलस प्रमाद में जाने अनजाने भूल चूक में कुछ गलतियां कर दी हैं उनको स्वीकार करना, निंदा गर्हा करना, आलोचना करना, ये सब जो है हमारे प्रतिक्रमण में आ जाता है। तो प्रतिक्रमण का शाब्दिक अर्थ यही है उल्लंघन से लौटना। जो कुछ भी हमने अपने स्वभाव का उल्लंघन किया है उससे पुनः अपने स्वभाव में आने का नाम क्या है? प्रतिक्रमण है। यदि प्रतिक्रमण नहीं है तो सामायिक भी नहीं हो सकती है, क्योंकि सामायिक में चाहिए समता, और समता कब आएगी? जब हमने प्रतिक्रमण कर लिया है।
क्योंकि हमारे मन में ये गिलानी परिणाम बना रहेगा कि देखो मेरे से जीव की हिंसा हो गई, मैंने झूठ बोल दिया, मैंने अपने व्रतों में, अपने नियम में दोष लगाया, तो वो बार बार विकल्प जो है सामायिक काल में भी चलता रहेगा। लेकिन यदि मैंने प्रतिक्रमण किया है, गुरु के सामने निंदा गर्ह की है अपने दोषों की, तो फिर मेरे मन में ये रहेगा संतुष्टि कि हाँ मैंने इस पा, इस पाप को स्वीकार किया है कि मैंने गलत किया है, अब ऐसा मैं नहीं करूँगा। तो फिर हमको सामायिक में ध्यान में आनंद आएगा, फिर हमारे द्वारा सामायिक अच्छी होगी। इसलिए प्रतिक्रमण पूर्वक ही सामायिक होना चाहिए।
नमोस्तु आचार्य श्री। शोभा जैन सहारनपुर से हैं, जो कि आगम धारा शंका समाधान नियमित रूप से देखती हैं और तत्वार्थ सूत्र का नियमित स्वाध्याय करती हैं। इनकी शंका आई हुई है, क्या बिना गुरु से प्रतिज्ञा लिए बिना प्रतिमा आदि ले सकते हैं? क्या इससे अनंत समाधि पूर्वक हो सकता है और क्या इससे कर्मों की निर्जरा संभव है?
प्रतिमा आदि तो जो हैं गुरु के सम्मुख ही और गुरु से वार्तालाप करके ही ली जाती है, लेकिन गुरुओं का यदि आपके यहाँ समागम नहीं है और प्रतिमा का स्वरूप आपने अच्छी तरह से जान लिया है, समझ लिया है, तो जिनालय में जाकर के, भगवान के मंदिर में जाकर के आप श्रीफल अर्पण करके वहाँ भी प्रतिमा आदि को ग्रहण कर सकते हैं। यदि भगवान का जिनालय भी ना हो और मात्र जिनवाणी शास्त्र हो तो उसके सामने भी आप प्रतिमा आदि को स्वीकार करके व्रतों का अच्छी तरह से पालन कर सकते हैं। यदि आप गुरुओं के पास जाएं तो उसमें लगे हुए दोषों का आप प्रायश्चित ले सकते हैं, अन्यथा अपनी शक्ति के अनुसार अपने व्रतों में लगे हुए दोष का पश्चाताप करते हुए प्रायश्चित लेकर के अपने आत्मा का शोधन कर सकते हैं। और इन प्रतिमाओं आदि के माध्यम से हम भावना रखते हैं कि अंत में हमारी समाधि हो। यदि आपकी दृढ़ता, आपकी साधना बहुत मजबूत हो चुकी है तो फिर आप जो हैं जघन्य रूप से बिना गुरु और बिना भगवान के सानिध्य में अपनी अपनी समाधि कर सकते हैं। गुरु आदि के सानिध्य में और, और महाव्रतों के सानिध्य, महाव्रतों को धारण करने में उत्कृष्ट समाधि भी कर सकते हैं।
नमोस्तु आचार्य श्री। आलोक जैन यूएसए से अपनी शंका रख रहे हैं। मुनि महाराज के 108 गुण और आर्यिका माता जी 105 गुण हैं, उनमें तीन गुण कौन कौन से कम हैं?
108 गुण मुनिराज के, 105 गुण माता जी या छुल्लक एलक के। देखिए ये जो 108 105 की जो संख्या है हमें अभी तक आगम में कहीं भी पढ़ने को नहीं मिली है और ना ही किसी प्राचीन आचार्यों के आगे 108 या छुल्लक छुल्लिका माता के सामने 105 कहीं पढ़ने को मिला। सारे पुराण ग्रंथ पढ़ लिए, उसमें कहीं भी इस प्रकार की व्यवस्था नहीं मिलती। कुंद कुंद के सामने, समंतवत के सामने, पूछपात के सामने हजारों आचार हुए हैं, लेकिन कहीं भी 108 की परंपरा नहीं मिली है। लेकिन आजकल 108 105 लगाते हैं तो उसमें गुणारोपण की दृष्टि से लगाते हैं कि जो उनमें गुण पाए जाते हैं उनका टोटल 108 कर दिया, अथवा 108 प्रकार का पाप न करके शुभ कार्य करते हैं इसलिए 108 लगा दिया। जैसे मुनिराज के 28 मूल गुण हैं, फिर 22 परिश्रमों को जोड़ लो, 10 धर्म को, 12 तप को, 3 गुप्तियों को, इस प्रकार से जोड़ते जाइए तो 108 उनके जो गुण हैं वो बन जाते हैं। अब कोई ये सोचे कि 108 जो गुण बने हैं मुनिराज के, उनमें कोई 3 कम कर दो तो 105 हो जाएंगे, तो वो माता जी के हो जाएंगे, एक क्षुल्लक के हो जाएंगे, ऐसा भी नहीं है। उनके गुणों से उनके गुणों की कोई तुलना नहीं हो सकती है, बिल्कुल डिफरेंट गुण होंगे। कहाँ तो महाव्रत तो कहाँ अणुव्रत है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से उनके गुण बिल्कुल अलग हैं यदि 108 अपन बनाते हैं। और जो 105 यदि अपन क्षुल्लक क्षुल्लिका माता जी के बनाते हैं तो वो बिल्कुल अलग बनेंगे, मुनिराज वाले गुण कोई भी शामिल उसमें नहीं होंगे। कोई कोई सोचता है कि 108 में 3 कम कर दें, एक नग्नता कम कर देते हैं, एक बैठ कर के जो भोजन लेते हैं वो कम कर देते हैं और बचेंगे फिर वो 102 105 बचेंगे ना, वो उसी को अपन स्वीकार कर लेंगे। वो ऐसा नहीं चलेगा, बिल्कुल भी नहीं चलेगा। जो श्रावक संबंधी जो 108 105 चीज़ें हैं उसी को ही जोड़ करके हम 105 बना सकते हैं। जैसे उनके 12 व्रत हैं, 11 प्रतिमाएं हैं, इन सबको जोड़ते जाओ जो जो श्रावक संबंधियां हैं, और उनको बना करके 105 बना सकते हैं। लेकिन आगम शास्त्र में कहीं 105 और 108 आर्यिका माता जी के आगे या मुनि महाराज के आगे पढ़ने में नहीं मिलता है।
नमोस्तु आचार्य श्री। अनुज जैन सूरत गुजरात से अपनी शंका रख रहे हैं। सात तत्व में कौन कौन से तत्व ग्रहण करने योग्य हैं और कौन कौन से त्याग करने योग्य?
सात तत्वों में मैं जीव हूँ, मैं चेतन हूँ, यह तत्व जो है बिल्कुल उपादेय है। संबर और निर्जरा जो हैं वो हमारे लिए कथनचित उपादेय हैं। आश्रव और बंध जो हैं वो छोड़ने योग्य हैं। देखिए, मोक्ष मार्ग में बंध और आश्रव जो है वो बाधक है, संबर निर्जरा जो हैं वो साधक हैं, मोक्ष जो है वो उपादेय है। तो जीव को मोक्ष चाहिए, जीव को मोक्ष मतलब सुख, तो जीव को सुख चाहिए, तो सुख में संबर और निर्जरा जो है साधक हैं, उसे ग्रहण करना चाहिए। आश्रव और बंध जो है वो बाधक हैं, उन्हें छोड़ना चाहिए।
नमोस्तु आचार्य श्री। अतिशय जैन भोपाल मध्य प्रदेश से अपनी शंका रख रहे हैं। जीव के दुखी होने का क्या कारण है?
जीव की जो अज्ञानता है वही उसके दुख होने का कारण है। और अज्ञानी व्यक्ति जो है वो धर्म को समझना ही नहीं चाहता है, निर्णय ही नहीं करना चाहता है, यही सबसे बड़ा उसका दुख है। अज्ञानता से वो परिवार से, पर पदार्थ से यह मैं हूँ, यह मेरा है, ऐसा परिणाम करता है और फिर उसको लेकर के बहुत दुखी और बहुत संक्लेशित होता रहता है। तो अज्ञान दुख का कारण है और ज्ञान जो है वो सुख का कारण है। ज्ञान समान न आन जगत में सुख को कारण, तो ज्ञान ही सुख का कारण है और ज्ञान से विपरीत जो है वो अज्ञान नियम से दुख का कारण है।
सभी स्वाध्याय प्रेमी बंधुओं को सादर जय जिनेन्द्र। आगमधारा शंका समाधान निरंतर पारस चैनल पर प्रसारित हो रहा है, जिसके पुण्यार्जक बनने का लाभ आप सब प्राप्त कर सकते हैं, जिसकी राशि एक दिन के लिए इक्कीस सौ रुपये और एक महीने के लिए ग्यारह हजार रुपये की राशि रखी गई है। आप नीचे दिए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आपका नाम पारस चैनल पर प्रसारित किया जाएगा। जय जिनेन्द्र।